दोस्तों आज हम अपनी इस वीडियो के जरिये आपको बताएंगे दुनिया की ऐसे दसकार जो दिखने में काफी अजीबो गरीब है लेकिन इन्हें देखने के बाद लोगों की निगाहे नहीं हटती। दोस्तों इस दुनिया में लोगों की चौक की कमी नहीं आपने लगजरी और तेज रफ्तार वाली कारे सरकों पर कई बार देखी ही होंगी। लेकिन दुनिया में कई ऐसी अजीबो गरीब कारे हैं जो सरकों पर आकरशक का केंदर बनी फिरती हैं। लोग इन कारों की बनावट पर काफी पैसा खर्च करते हैं। ये हैं दुनिया की 10 अनोकी कारे जो आपको दिवाना बना देंगे। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाए और आल पर प्रेस कीजिए ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाए। वीडियो को लाइक और शेर करना न भूले। आईए अब वीडियो को देखते हैं। दोस्तो नमबर एक पर हम आपको बता दे डबल कार, सरको पर डबल डेकर बस तो जरूर देखी होगी लेकिन क्या आपने कभी डबल कार देखी है। एक कार को एक कार पर उल्टा रखा जाता है जो डिजाइन को न केवल आकरशक बना देता है बलकि उस व्यक्ति के लिए भी दरावना होता है जो उल्टा कार में बैठता है। Fact number 2 दोस्तों number 2 पर हम आपको बतादे टेलेफोन कार. ये डिजाइन इतनी अनौकी है बिलकुल टेलिफोन जैसा एक कार की कुछ लोगों के लिए ये बहुत अच्छा लग सकता है. जबकि कुछ के लिए ये अजीब हो सकता है. Fact number 3 दोस्तो नमबर 3 पर हम आपको बताते हैं, Mini Outspan Orange, ये कार बड़े संत्रे की तरह है, मानो एक चलता फिरता संत्रे और यह भले ही हाई स्पीड कार ना हो लेकिन दिखने में ये बड़ी प्यारी लगते है दोस्तो नमबर 4 पर हम आपको बताते हैं, Pyramid Electric Car, इस कार को Dream Car 123 भी कहा जाता है, इसे मिस्र में देखा गया है, ये ग्रेग जनीज द्वारा डिजाइंग की गई थी और इसे सिर्फ 3.5 गंटे में चार्ज किया जा सकता है दोस्तो नमबर 5 पर हम आपको बताते हैं, Doge Diora, यह वाहन डेटराइट के अलक्जेंडर बंधो द्वारा पिकप के रूप में बनाया गया था और यह अन्य वाहन उसे अलग क्यों करता है, ये तत्थे था कि इसके सामने का अंत पीछे के अंत में प्रतीत होता है दोस्तो नमबर 6 पर हम आपको बता दे, Elmo Jet, इसे पहली बार देखने पर हर कोई धोखा खा जाता है, उन्हें ये कार नहीं बलकि एक प्लेन लगता है, लेकिन जब इसे करीब से जाकर देखते हैं तब इसकी हकीकत समझ में आती है, जिसकी लंबाई 42 फिट है और उचाए 11. 12.5 फिट के लगभग है, जिसके अंदर एक बड़ी स्क्रीन और साउंड सिस्टम के साथ काफी खूबसूरत लाइप लगाई गई है, ताकि आप इसमें सफर के साथ साथ दोस्तों के साथ पार्टी कर सको. दोस्तों नंबर साथ पर हम आपको बताते हैं, रेनो अल्टिमो, इस कार को रेनोल्ट कमपनी ने फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए बनाया है, जो आम लोगों के लिए तो बिलकुल नहीं है, क्योंकि इसकी कीमत ही इतनी ज्यादा है, इसे चलाने के लिए किसी ड्राइ दोस्तों नंबर आट पर हम आपको बताते हैं, अपसाइड डाउन, इस कार को पहली बार देखने पर लोगों का दिमाग चक्रा जाता है, क्योंकि इसे देखकर ऐसा लगता है, जैसे ये कार उल्टी चल रही हो, जिसका कारण है, इसका अजीबो गरीब डिजाइन जो इसे बाकी कारों से अलग बनाती है, जिसे देखने के बाद हर कोई चौक जाता है, दोस्तों नंबर नौ पर हम आपको बताते हैं, फैंटम्स का, ये कार दिखने में काफी दरावनी लगती है, जिसमें नीले रंग की LED लगी हुई है, जो इसे और भी अजीब बना देती है, क्य दोस्तों नंबर दस यानी अंत पर हम आपको बता दे, सुफा का, इस कार के बारे में जानने के बाद आप सोच सकते हो कि लोग कितना क्रियेटिव हो सकते हैं, एक व्यक्ती ने अपने घर के सुफे को एक कार में बदल दिया है, जो सणक पर 80 किलोमीटर पर घंटे की स्पी कीजिए, विडियो को लाइक कीजिए और जितना हो सके विडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें, आज के लिए बाई फिर मिलेंगे एक नई विडियो के साथ, थैंक यू जाय हिन